नमस्कार, मैं सुमंत कश्यप, ASTRO-VASTU कंसल्टेंट, अपने यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आज का हमारा वीडियो एक यूनिक टॉपिक पे आधारित है। आप में से बहुत से लोग, ये जो लोग अंक ज्योतिष के बारे में जानते हैं, nUMEROLOGY के बारे में जानते हैं, उसमें सबको तो मैं नहीं कहूँगा, अधिकांश लोगों का जो परसेप्शन है वो यही समझते हैं कि जैसे नंबर एक है वो सूर्य है, नंबर दो है वो चंद्र है, नंबर तीन है गुरु है, चार है राहु है, पांच है बुध है। जबकि आपका ये कॉन्सेप्ट गलत है। मेरे यूट्यूब चैनल पे जो मैंने वीडियोस डाला है, क्लासरूम के भी वीडियोस हैं, जो मेरे nUMEROLOGY वर्कशॉप चल रहा है और आगे चौदह तारीख से भी एक शुरू होने वाला है, तो उसके क्लासरूम वीडियो मैंने डाला है। वहाँ कुछ लोगों ने कमेंट भी किया है कि वे जैसा उन्होंने पढ़ा है कि नंबर जो है वो प्लेनेट को रिप्रेजेंट करता है, और साथ ही साथ बहुत से लोगों ने व्हाट्सएप पे भी मैसेज किया था। तो यहाँ मैं आपको दिखाऊंगा कि नंबर अलग हैं और PLANETS अलग हैं, दोनों में कहीं कोई ये समानता नहीं है nUMEROLOGY के बेस पर। इस बात को समझिए। जैसे देखिए, मैंने क्वेश्चन किया है कि is one equal to sun, क्या जो नंबर वन है वो सन को बताता है? यहाँ आइए अगले स्लाइड में। नंबर वन जो है वो फीमेल होता है, वाटर एलिमेंट होता है, जबकि जो सन है प्लेनेट के रूप में वो मेल होता है और फायर एलिमेंट होता है। तो नंबर वन सन कैसे हो सकता है? सबसे बड़ी विडंबना है कि जब आप अंक ज्योतिष पढ़ना शुरू करते हैं और नंबर एक की जब बात आती है तो आप नंबर एक को पढ़ने की बजाय आप सूर्य को पढ़ने लगते हैं, आप सूर्य की विशेषता बताने लगते हैं। नंबर दो को पढ़ने की बजाय आप चंद्र की विशेषता बताने लगते हैं, और वो वही आपने पढ़ा भी है, दूसरों को भी बताते हैं। जैसे ही नंबर तीन की बात आती है तो आप गुरु पे चले जाते हैं। और इन ग्रहों के कारण ही आप अंक ज्योतिष की जो नंबर्स की सुनहरी दुनिया है, जो एक गोल्डन वर्ल्ड है, उससे अपने आप को आप वंचित कर लेते हैं। आप स्वयं ही एक गेट लगा लेते हैं, अपने आप को रोक देते हैं। जैसे ही ग्रहों की बात आएगी तो फिर राशि और नक्षत्र ये अलग नहीं है, तो इसमें कहाँ से आप लाएंगे nUMEROLOGY में? आपको पता है कि कोई भी ग्रह जहां भी है अभी गोचर में, वो प्रेजेंट में किसी न किसी नक्षत्र और राशि में है ही, तभी वह रिजल्ट देगा। ऐसे तो उसका कोई महत्व नहीं है। जबकि नंबर्स का अपनी अलग ही एट्रीब्यूट्स है, अलग ही फीचर्स है। यह एक आइए अगले स्लाइड में और देखिए। नंबर वन जो है क्रिएट करता है नंबर थ्री को। ये nUMEROLOGY का कॉन्सेप्ट है, मेरा क्लासरूम मैटर है, मैंने जो जो लोग मुझसे कोर्स कर रहे हैं उनको पता है कैसे क्रिएट करता है नंबर नंबर को। लेकिन क्या सन क्रिएट करता है जुपिटर को?
जो भी आप कहीं भी ज्योतिष का किताब पढ़े होंगे, पढ़ रहे हैं, बताइए, कोई ग्रह किसी को क्रिएट नहीं करता है। कुछ ग्रहों में संबंध है, जैसे पिता का कारक सूर्य है, पुत्र का कारक शनि है, ऐसा। लेकिन ये कंप्लीट बाकी ग्रहों में कि सूर्य जुपिटर को क्रिएट करता हूं नहीं है। ज्योतिष के अनुसार तो जुपिटर गुरु के कारक है, सूर्य राजा का कारक है। तो ये यहाँ भी कोई इनमें कोई सिमिलरिटीज नहीं है। लेकिन जब आप सिमिलरिटी जोड़ेंगे तो इस क्वेश्चन का भी आंसर आपको ढूंढना होगा कि यदि नंबर वन सन है और नंबर थ्री जुपिटर है तो नंबर वन क्रिएट तीन को करता है, तो सन भी तो क्रिएट करना चाहिए। इस क्वेश्चन का भी आंसर आपको लेना होगा। तो यहाँ भी मेरे ओपिनियन से यहाँ भी सिमिलरिटी नहीं है, इसलिए आपको नंबर्स को प्लेनेट से रिप्रेजेंट करके नहीं पढ़ना चाहिए। यदि आप पढ़ रहे हैं, समझ रहे हैं, तो अब तक आप अंक ज्योतिष, असली जो अंक ज्योतिष है उसका संसार है, उससे आप कटे हुए हैं। अगले नंबर पे आइए। ये LOHSHU ग्रिड है, डिफॉल्ट इमेज है LOHSHU ग्रिड का। यहाँ देखिए नंबर पांच है। नंबर पांच जब आप प्लेनेट से कनेक्ट करेंगे तो बुध का होगा। बुध का कलर ग्रीन होता है, लेकिन यहाँ तो येलो है। नंबर तीन जब जुपिटर का है तो जुपिटर का कलर तो येलो होता है, लेकिन यहाँ तो ग्रीन कलर है। जो यहाँ कलर नंबर्स के बैकग्राउंड में जो कलर दिए हुए हैं ये उनके LOHSHU ग्रिड के अनुसार प्रत्येक नंबर के डिफॉल्ट कलर है। ज्योतिष के हिसाब से शनि का कलर ब्लैक होगा, लेकिन शनि के कलर देखिए लाइट ब्लू है। सूर्य यदि वन है तो फिर यहाँ रेड होना चाहिए ना, लेकिन यहाँ तो ब्लैक है। तो ऐसे आप खुद ही कंफ्यूजन क्रिएट कर लेते हैं ना आप अंक ज्योतिष को अच्छे से समझ पाते हैं और ना आप ज्योतिष में जाते हैं। जब भी आप अंक ज्योतिष पढ़ें, चाहे जहां से भी पढ़ें या आपने पढ़ा है, तो अंक ज्योतिष में सिर्फ अंकों की बात करें, अंकों की बहुत ही विशाल दुनिया है, इसमें ग्रह को मत लाइए। अगला मैं आपको यहाँ बता दूं, जैसे ये LOHSHU ग्रिड जो मैंने लिखा है, ये LOHSHU grid static LOHSHU grid है, यानी आपके बर्थ डिटेल्स के अनुसार बनेगा। जबकि एक डायनेमिक LOHSHU ग्रिड भी होता है, परिवर्तनशील LOHSHU ग्रिड, ये नौ प्रकार का होता है। यहाँ देखिए मैं दिखाता हूँ, ये LOHSHU ग्रिड हर एक साल के हिसाब से बदलता है, चलता है। इसमें कहीं कोई PLANETS का रोल नहीं है, नंबर्स का रोल है। प्रत्येक नंबर आपके लिए क्या देने वाले हैं, नंबर की अपनी वाइब्रेशन होती है, उसका अपना एक एनर्जी होता है। नंबर का प्लेनेट से कोई कनेक्शन और लेना देना नहीं है, इस बात को आप ध्यान से समझिएगा, तभी आप NUMEROLOGY को उसके ओरिजिनल फॉर्म में जान पाएंगे और उसका यूज कर पाएंगे। एक छोटा सा एग्जांपल मैं आपको यहाँ और दे देता हूं, जो आप डिफॉल्ट LOHSHU ग्रिड देख रहे हैं।
यदि आपके LOSHUGRID में नंबर पाँच नहीं है, जो यहाँ बीच में लिखा हुआ है ये, तो ये आपके LOSHUGRID का ब्रह्म स्थान नहीं है। और जो nUMEROLOGY के अनुसार बनने वाले अच्छे-अच्छे जो राजयोग होते हैं उनसे आप वंचित रह जाएँगे। लेकिन जब आप इसको बुध से कनेक्ट करेंगे तो बुध जैसे ही आप राशि और लग्न के आधार पे पढ़ेंगे तो बुध का रिजल्ट अलग होता जाएगा। जो यहाँ पे किसी भी प्रकार से पाँच और बुध का कोई कॉम्बिनेशन, कोई मेल नहीं है, इस बात को आप ध्यान रखेंगे। जिसके LOSHUGRID में नंबर पाँच मिसिंग होगा उसके लाइफ में अप्स एंड डाउन्स बने रहेंगे और साथ ही साथ जो भी उसका अपना एफर्ट होगा उसका पूरा बेनिफिट उसको नहीं मिल पाएगा। अब ये डिपेंड करता है आपके इस LOSHUGRID और साथ ही साथ जो ये नाइन टाइप्स की LOSHUGRID होती है इस पे कि आप कैसे इस एनर्जी को यूटिलाइज करते हैं, ये पूरी तरह से डिपेंड इस पे होता है। तो यदि मेरी उम्मीद है जिन लोगों ने मुझसे ये प्रश्न किया था कि नंबर्स का और PLANETS के बारे में, मैंने अपने तरफ से जो मुझे कहना था, बताना था, मैंने आपको बता दिया। आगे भी और सारे बहुत से वीडियोस आएँगे। मेरा कोर्स चालू हो रहा है चौदह तारीख से, इसकी फ़ी पंद्रह हज़ार पाँच सौ छियासठ रुपये रखी गई है। दो महीने तक कोर्स चलेगा, ZOOM APP पे क्लास होगा, कोर्स की रिकॉर्डिंग आपको दी जाएगी। यदि आप करना चाहते हैं तो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। बने रहिए, मिलते हैं कुछ और वीडियोस के साथ।